दिसकस किया था कि एक तो होती है grant related to asset और एक होती है grant related to income और जो grant related to asset होती है उसके दो treatment हमने डिसक्स किये थे एक को हम कहते हैं deferred income approach और दूसरे को हम कहते हैं deduction approach कि जो ग्रांड हमें मिली है इनीशली वह ग्रांड कंडीशनल होती है राइच यह कंडीशनल का मतलब है अगर हम कंडीशन मीट नहीं करेंगे तो ग्रांड हमें वापिस करनी पड़ेगी अधियर अभ्रल्ट थे जा ऌट अप्रोश करनी थी आजया थे जो अप्रोच में जो घ्रांड हमें मिलती है उसकोestly इंकम रिकॉर्ड करें त्वल्ड इंप्रोच में जो में ग्रांड मिलती है ऑटक्षर करने लेकिन अप्रोच में जो में ग्रांट मिलती है उसको कैसे रिकॉर्ड करते हैं लेट सी तो मैं एज्यूम कर लेता हूं के हमें एक ग्रांट रिसीव हुई एक लाग पचास हजार और इसकी डेट थी फर्स जैन्वरी 17 और हमने एक एसेट एक्वाइर किया फिफ्टीन जैन्वरी को हमने एक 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 एक्वाइर किया फ्री अंड्रेट थाउड़न को यह यूस्फुल लाइफ जो है हमारी एसेट की है वो है पांच साल और मैथड ऑफ डेप्रीसियेशन है स्ट्रेट लाइन अगर हम डेफर इंकम अप्रोच इस्तेमाल करते हैं तो हमने इस लास्ट ताइम उसके एंट्री इसको बात करनी थी अब अगर मुझे डिडक्शन अप्रोच बनानी है तो पहली एंट्री में रिकॉर्ड करूँगा गरांड रिसीव होने की ठीक है तो गरांड कितनी रिसी लेकिन मैं जो अप्रोच इस्तेमाल कर रहा हूं उसमें डेफरें इंकम अप्रोच ना इस्तामाल कर रहा है मैं डिडशन अप्रोच इस्तिमाल कर कर रहा है यह बात जहन में रहे है फिर मैंने एसट एक्वाईर किया 300,000 का आइन्टीपास होगी अब डिदक्शन अप्रोच का मतलब यह देखो अगर हमने 300,000 का असेट एक्वाइर किया है और गवर्मेंट ने हमें 150 पिया है तो इसेट 150 का हुआ ना जी तो डिदक्शन अप्रोच में क्या करते हैं अब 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 गवर्मेंट ने तो इसका मतलब यह हुआ कि हमें 150 के सपोर्ट तो गवर्मेंट ने देदी ना हमारे पॉकेट से एसेट की कॉस्ट कितनी गई 150 गई तो यह डिदक्शन अप्रोच में हम एसेट की वैल्यू को कम करते हैं जब एसेट क्रेडिट हुआ तो एसेट की वैल्यू बुक्स में कितनी हो गई 300,000 थी जिद अवन सिंप्ट कर दिया एसेट को क्रेडिट कर दिया तो एसेट को 150 प्रिक्शन प्रिक्सिक्राइट गई ना इसका मतलब है अधार पिर्ट एषं किसपे चार्ज होगा प्रियं देट पर या वन सुन प्रिक्राइब 150 पे 150 पे, depreciation कम हो जाएगा जी depreciation expense होता है जी होता है expense कम होने है मतलब income जी सही है यह indirectly income record हो रही हु यह क्या record हो रही है indirectly indirectly income record हो रही है वहाँ पर grand income directly record होती थी यहां पर grant income indirectly record हो रही है कैसे record हो रही है reduce depreciation की form सही है अगर यह grant नहीं मिलती तो एक साल का depreciation कितना होता 30 अगर 60 अगर सही है तो आप हमें ultimately हम depreciation कितना record कर रहे है 30 अगर अब हम 30 अगर कर रहे है तो जो ग्रांट हमें मिल रही है वो ultimately हम reduce depreciation की form में record कर रहे है जी सर अच्छा इसका profit and loss effect क्या होगा profit and loss account में सिर्फ depreciation जाएगा जी सर और expense जाएगा जाएगा जी सर और balance sheet में कोई deferred income अगरा नहीं आएगी हुआ balance sheet asset अगज़ा asset asset 300000 लेकिन हमने 150 माइनस कर दिया था नुद लेकिन हमने 150 माइनस कर दिया था नुद जी सर इसें एच्छी पर ईगा और उसमें से 30,000 का depreciation माइनस होगे हुए तो नेट एसेट्स कितने हुए है वाइस कुंकि हम डिदक्शन अप्रोच इस्थमाल कर रहे हैं तो इसलिए बैलन्स शीट में डेफ़र इंकम नहीं आई कर दोनुप फर्क है नो फर्क ए यह है एक डारेक्ट अप्रोच और एक इंडारेक्ट अप्रोच उसे विश्यर अग्रॉटी अगर डेपर इंकम अप्रोच होती ही तो पीनल पर ये अफेक्ट आता है डेपरीशियेशन साथ हजार होता है और ग्रांड इंकम जो होती 150 की ग्रांट है ना ग्रांड इंकम कितनी होती कितना होता है अब कि अभी डिदक्शन में कितना है इंट्री अगर तुम पिछली क्लास वाली एंट्री याद रखो तो पहली एंट्री यही बनी थी दूसरी एंट्री यही बनी थी यह एंट्री नहीं बनी थी इसकी जगा इंट्री बनी थी डेफ़र इंकम डेबिट और ग्रांड इंकम क्रेडिट ग्रांड इंकम क्रेडिट ग्रांड इंकम क्रेडिट ग्रांड इंकम अप्रोच में यह एंट्री पास होगी और डिदक्शन में यह पास होगी और डिदक् अब बात कर लेते हैं, grant related to income, grant related to income का मत्तब है कि government ने हमें कोई benefit दिया लेकिन उसका asset खरीदने से कोई ताल्लुक नहीं, other than asset खरीदने से ताल्लुक है, सही, for example, government ने कहा कि आप अपने employees को train करें, हम आपको training against grant दे रहें, अब training to expense होता है, यह expense के लिए grant मिली, लेकिन इसकी type के अगला है कि grant related to income, नाम इसका यही है, grant related to income, अब जो grant related to income है, उसके भी दो possible accounting देश्मेंट है, पहला, कि उसको हम क्या record करें? और दूसरा, किसमें से deduction करें? अगित्युन, गो श्डम्स एकष्चा उसके ड कि रिपटी है waa, जो परियोध की रिपटी प्ताई है刮 का कि इसके से रिलेटेड़ मेरी स्चेए धिन और खेंग देखरो। में प्ताई हो, और हम इसका अग्ष्का één कृया इसका है, कि आप हर साल एक लाग रुपे की ट्रेनिंग का एक्समेंस करो 50 पर्षन हमसे आपका जो बर्डन होगा उसका 50 पर्षन हम देंगे 50 पर्षन आप भेर करो तो फॉर एक्जाम्पल हम डेफर इंकम पर बात कर ले तो फॉर एक्जाम्पल ग्रांट रिसीव 100,000 अग्स तरेनिंग कॉस्ट्बिकर् writers तहीएव तरेहीए त्रेनिंग कोस्ट इंकर्ड फस्टियर तरेहीए त्रेनिंग कोस्ट इंकर्ड हुए आपकी दो लागती वो कहते हैं कि जितनी आप ट्रेनिंग कॉस्ट इंकर्ट करेंगे न उसका 10% आपका ग्रांट है यानि कि इतना आपने अर्ण कर लिया तो अगर मैं डेफर इंकम से रिकॉर्ड करूंगा तो ग्रांट कितनी मिली और लाइबलेटी किसमी हो गई है या वही एसे वाली एंट्री है एंट्री डेफर इंकम जो हुआ मैं रिकॉर्ड के ती मैं रिकॉर्ड कर रहा है तो ग्रीनिंग तो आपनेड़ नकिनी गॉस्ट अखर क्रेंगे ट्रेणिंग कास्स हमारी कितनी है है 200,000 यह एक्सपेंस में चला जाएगा जीजिए 200,000 गवर्मेंट ने कहा है कि आपने से ट्रेनिंग कॉस्स इंकर्ट करनी है उसके अगेंस आपकों 10% दे रहे 200,000 का 10% कितना हुआ ? So definite income कितनी हो गही है ? And this one profit & loss account में डाल देके उसके एंकर्ण गवे आपके है इन्ट्री कंवली हो गही है Profit and loss account में प्रेनिंग कोस्ट आएगी ? दीसर ट्रेंग कोस कितनी हैų? 1 वहा residue और गाणद इंकम कितनी है? 20 तख़ंड गाणद इंकम 20 ताउजट just ah 180 तख़ंड आ हुआ proud ओर बांढ़ी एक प्ताउड है बलान माणट शी तकनी टुट्ट आ रही है? 20 ताउजकन प्रिजिनल डेफिटें कितनी हैं? और इंपरीजनल डेफिटें कितनी ग्रांट रिएलाइज होगी? 20 ग्रांट डेफिटें ग्रांट डेफिटें में जाएगा 90 अजायगा? 100% अगर इसे को मैं डिदॉक्षिन अप्रोच चे करूं? या दिदक्शिन फॉम एक्स्थेंस तो लोग मैं इंचिन करेंगी कुश्यंपे लिए लिए अपतक गॉपर ना कोई एक दफा एक अटेंब के अनरा यह 16 के साथ मिक्स ओकर आया था वना गॉपर एक भाद बड़ा जबर्दस किसम का सवाल नहीं आया गॉपर एक वोटी मोटी अ जाती है तो एक जामेनर एक सेवन का कभी ग्रांट के ओपर इतना डिटेल में गया नहीं है एक सेशन यह में यह लेकिन में सी कूश दे सकता है वह कोई टाइप पे सेशन एक किस टाइप पे देता है मतलब यह जैसे वीमेन एक्जांपल करवाई ना यह डेटा देते और त िर्फिद्SON आ जगेगे देर, जो हाम रॉण हो में पता होगा हम कैसे हजी में टरेटमेंट करेंगा है अगर हम डिदक्शन फोम एक्सपेंस मेफड से चलते हैं तो इसके अंदर हमारा जस्त अमिनट वन मिनट अभी तुम एक ही पेपर देरो इसके एलावा क्या पर यह अच्छा पर यह तो बहुत नहीं गारा है जी तो पता है मैं बीघ कुम कितना पे चरता होग? कितना ? यह पुली पॅरगक पुरे पीघशन को अब देरो देरो फॉरलाग अङ का दूरेशनकों बेचक्छा यह इत अब यहा था हिए? यह सर 3 च्किलिस साहिग है सही है मेंगालिबी जिक वियर हृष जो नियुकलेजयर राफ फिर शौल्हा प्रइस के उका나 प्रहँ दो यह क्म हिए आयक दूबाी में कात चाहँ कैसे लिए ? इन फिर बनेंगें प्रहँ क्यों तुम अपने इंडिया के अंदर तुम्हारे रेफरेंस में स्टूरेंस होते हैं ओनलाइन की यह अधेली हैं इंडिया में जानने वाले से नहीं सर्थ नहीं सर मिला था मैं जब में नेट पे आपका नमबर मिला था इंके सर से इन नाओ की कैशन होती हैं ना माम कहता है अ अधुर आपने बात नहीं मशुर रहें विडियो लिक्ष राक बहुत सर्विक्ते हैं यह हम आउं अ उनक्यात नमनगाता तो उनको कैसे contact किया दूसरा उनको कैसे contact किया दूसरी एंट्री थी सेम रिकॉर्ड की जो इसरी एंट्री में आप मैंने क्या किया grant income record करने के बजाए जो भी amount बनता था 10% training की cost का वह deferred income को debit किया और training की cost को credit कर दिया डिदक्षिन अपरोफ प्रोफित एंदर लॉस अकाउंट के अंदर जो मेरा नेट एक्सपेंस होगा वह गाद ट्रेनिंग प्रेंडिंग कितनी है और इसके अंदर से डेफर इंकम निकाल दी मैंने तो यह हो गई दो लाग की ट्रेंग माइनस बीस अजार नेट एक्पेंस कितना हो गया पिछली वाली एक्जाम्पिल में कितना गया अब कितना आया इसने वाद दोनों अप्रोच में आंसर में कोई फर्क नहीं पड़ नेट आंसर होई है अब जिसे अगर फाइनल अकाउंट का सवाल आता है न तो फाइनल अकाउंट में वो कहता है कि यार ग्रांट हमने डेफर इंकम अप्रोच इस्तमाल किये और इस साल की जो ग्रांट इंकम में वो अब तक रिकॉर्ड नहीं है आपको पता होना चाहिए डेफर इंकम डेबिट हो जाएगी ग्रांट क्रेड़ित हो जाएगी और इंकम और यह यह एंट्री पास की न हमने डेफर इंकम अप्रोच तो इसका अफेक्तम प्रॉफिट अंक व्यों स् तो फाइनल अगाउंट को सवाल आता है ना इसलिए प्रॉब्लम में फसते हैं कि उन्हें हर आइस की एड़्जस्मेंट का अफेक्ट नहीं बता होता है अच्छा जी से फाइनल अकाॉंट में लेकिन अफेक्ट पता अच्छा उस तरह से चलता है कि जर्नल एंट्री से शिर आप लिकि फाइनल अकाउंट जो हो स्टावाताओं जर्नल एंट्री से जर्नलेंट्री से कर वाता हूं और पर जर्नलेंट्री से पहले करवाता हूं अजाए कि इस की लिए पहात चाह ये जो आआए उससे पड़ा तव पेचान हो जा है और से विभिछ हमकोर है अब जाने को खूला ले फिर्टी निरों कर एकिन ड़रेद करने को जाती है कि जाते है चारव कि-समेय जानल एन्टिट बघड थी अज़ाओ इस बैसे अज्सा टास जिछ आई या कईड आग कई-पासट में, पर लंसे अज पहन सब्सक्राओं जो कि आगि यह यह यूजवली एक सेवल ना तनी लेकिन आपी यह यह री पेइमेंट ऑफ गवर्मेंट ड्रॉंट जी सिर्ट केंडिशन वाइलेट बरॉइलेट अगया तो इस्तेमाल करना अमने एक साल के बाद अचीट बन कर दिया है हमें ग्रांट रीपे करनी पड़ेगी तो ग्रांट रीपेमेंट का अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होगा पर एक्जाम्टल हमें ग्रांट रिसीव हुई थी दो लाग को ठीक है और हमने उस दो लाग को कहा रिकॉर्ट किया एक साल गुजरा तो हमने डेफिट इंकम के अंदर ग्रांट इंकम बुक कर ली पॉर्टी थाउजन तो रिमेनिंग डेफिट इंकम कितनी बची वन लाक शिस्टी आप कंडिशन वाइलेट होगी तो गवर्मेंट ने कहा कि जी हम आप हमें दो लाग की ग्रांट वापिस करें पूरी ग्रांट वापिस करें जी अब इस रिपेमेंट की क्या इड्जस्मेंट होगी एंट्री क्या पास होगी गवर्मेंट को हमें दो लाग वापिस कर दिया तो कैश जाएगा जी जाएगा जाएगा वहाँ जी जब मैंने गवर्मेंट को कैश वापिस कर दिया तो यह एके पास रखती है लिए लिदिटी खतम हो जाएगी लिदिटी खतम करने के लिए डेबिट होता है तबाइड grupp आरी यज्य स्मिन खेटिड निश tree क्या cash credit लाइडust踏कर नमढ़ीडदी डेबट उके डिफरेंस आगिया इंट्री में जिया रहा है दिए इसको इनवे डेबि इसका नाम देदेते हैं ग्रांट पोर फीटेड एक्सपेंस प्रॉपिटल लॉस अकांट डेबिट हो रहा है इसका मतब एक्सपेंस है पिछले साल जो 40,000 की ग्रांट इंकम पीनल में रेकॉर्ड हुई थी ना यह उसकी कैंसलेशन है इंकम क्रेडिट हुई थी कैंसल करने के लिए पीनल डेबिट होगी और अगर डिड़क्शन अप्रोच इस्तामाल होती ही तो ट्रीट्मेंट थोड़ा से डिफरेंट होगा कि डिड़क्शन अप्रोच में तुम घ्रांट इंकम रिकॉर्ड़ी नहीं करते हैं रिडियूस कर देते हैं एसेट्स को और रिडियूस कर देते हैं डेपरीशियेशन को तो अगर गवर्मेंट हमसे ग्रांट वापिस मांगती है तो अब क्या होगा हुँ है तो सबसे पहले तहुम क्या करेंगे और हिए पहले अंट्री पास होगी एम आप्झ क्रीश कर दें पाइसे 20 सब्सक्राइब करेंगे तो केたい क्ष photographs नहीं है कैसे क्ष pumped क्यूंकि रीपेमेंट है रीपेमेंट अब गृण और डपरीशेचन हमने कम रिकरट किया था ना जो डपरीशेचन बढ़ा देंगे तो डपरीशेचन एक्सपेंज डबिट हो जाएगा और अनाव्व कोड़ाइशन ग्रेडिट हो जो ये दो अग्जस्मेंट पास होंगी भ वबिमेंट अब करदो नो के कार यह वर और साह। बारिशा पींड अप्रिविद और बालनशीत में दिखा देंगे कि आपलेंशीट में अशेट बढ़ जाएगा अप्रिविद फी अफिभी सेशन बढ़ जाएगा यह जिसर ग्रांटेट की फिछ दन्ट केंफ तुर नियुं서 दो के दना कर औरिए पकर आक्र डापी एं तो गरांड का अंना ऑप्रेंग में उर्प्रवग का सबश्रलिए उट करके सो और यह कहारां सब्सक्तर syndrome यह कॉपरेशन में क्या करेंगे द्चोर्थम गरांट इसको इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में दिखा देंगे क्या दिखाएंगे अगर यह ना दिया आवाओ कि ग्रांट रिसीप कितनी हुई है तो आप ग्रांट का टी अकाउंट बनाओगे इसका डेफ़र इंकम का टी अकाउंट बने लिए तो डेफ़र इंकम का ओपनिंग बैलंस और यहां पर जो बैलन्स हा रहा होगा भी हां फैसिए शोर्ण जा रहा होगा इनिश्रिंग हें सिर्शी में इंवेस्टिव बिश्रिंग डिन्ग इंकम दिया होगा? गांद इंकम नांद इंकम सेहेँ है? विसन फर एक्जामपल जबए प्षिक जुख़र्च इंकम दीवैं? यहां डेफ़र इंकम 100,000 थी और डेफ़र इंकम जो थी वो 1,50,000 और ग्रांट इंकम जो प्रॉफिट इन लॉस अकाउंट में रिकॉर्ड हुई है वो रिकॉर्ड हुई है 20,000 थी रेफ़र कम देशाओ, का बाच व क्या प्रॉफिट डेफ़र इनकम आते प्रॉफिट तयहां ब्रॉफिटाओं दमुद्ध प्रॉफिटाओं टर रेफ़र इंदेशन याद रखे है के मचेए इनकम को माइनस को. होते हैं और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में कैश रसी हुआ वहाँ पर इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में दिखा देखा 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 ओके सर्व यह हमारा जो है वो ग्रांड का टापिक हो गया